Kerala में नरबलि मामले को लेकर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग सख्त हो गया है। आयोग ने राज्य सरकार को नोटिस जारी करते हुए रिपोर्ट मांगी है। आयोग ने कहा कि मीडिया में आई खबरों का खुद से संज्ञान लिया है कि एक tantrik ने दंपति की आर्थिक तंगी दूर करने के लिए दो महिलाओं की कथित तौर पर बलि दे दी। दोनों महिलाओं के लापता होने की सूचना पुलिस को दी गई थी। आयोग का कहना है कि इस सभ्य समाज में ऐसी घटनाओं की उम्मीद नहीं की जा सकती है, जहां कानून के डर के बिना अनुष्ठान के नाम पर किसी इंसान की हत्या कर दी जाती है। आयोग ने कहा कि दोनों महिलाओं के जीवन अधिकार का गंभीर रूप से उल्लंघन किया गया है। आयोग ने कहा कि राज्य अपने नागरिकों का संरक्षण होने के नाते उनकी रक्षा के लिए जिम्मेदार है और उन्हें इस तरह की कुप्रथाओं से बचाने के अपने दायित्व से इनकार नहीं कर सकता है। आयोग ने Kerala में मुख्य सचिव और पुलिस महानिदेशक को नोटिस जारी कर इस मामले में चार सप्ताह में रिपोर्ट मांगी है, जिसमें जांच की स्थिति और मृतकों के परिवारों को मुआवजा देने के संबंध में बताने को कहा गया है। media reports के अनुसार पुलिस को सूचना दी गई थी कि दोनों महिलाओं में से एक 6 जून को लापता हो गई थी, जबकि दूसरी महिला 26 सितंबर को लापता हुई थी। बता दें कि Kerala के पतनमतिट्टा जिले के एलंथूर में दो महिलाओं की अन्य जगहों से बुलाकर बलि दे दी गई थी। एक महिला जून से तो दूसरी सितंबर में लापता हुई थी। इनकी 24 घंटे के भीतर ही बलि दे दी गई थी। शवों के टुकड़े टुकड़े कर घर में ही दबा दिए गए थे। आरोपियों ने कुछ मानव अंग कच्चे तो कुछ पकाकर खा भी लिए थे। फिलहाल तीनों आरोपियों को एर्नाकुलम की अदालत ने पुलिस रिमांड पर सौंप रखा है।